नवस्कार आप देख रहे हैं डीबी लाइव नज़र डालते हैं इस वक्त की पड़ी खबरों पर उतर भारत में गर्मी का कहट जारी दिल्ली, यूपी, राजस्थान और कुछ राप में आस्मान से बरस रही है मौसम विभाग ने कहा फिल हाल गर्मी से राहत नहीं केंद्रे बिजली मंतुरी की प्रेस कॉंफरेंस में दो बार हुई बिजली गुल, दो सालों के कामों का ब्योरा दे रहे थे पियुश कोयल, बात संभालते हुए कहा, अभी और काम करना बाकी चुनाविहार के बाद कॉंग्रेस में बड़ा बदलाव संभव राहुल गांदी जल्द बनाई जवा सकते हैं अध्यक्ष, दिगच नेताओं ने की है नैत्रुत बदलने की मान सिवान के बाद अब नितिश के ग्रहस दिले नालंदा में पत्रकार को मिली, जान से मारने की धमकी, जेडियू, एमलसी, हीरा विंद पर लगा आरोप, लेकिन नेताओं जी ने साधी चुपपी बुलिटन की शुरुआत करते हैं गर्मी के कहर सजाली खबरों के साथ, भीशन गर्मी उत्तर भारत में कहर बरपा रही है राजस्तान, यूपी और गुजरात में पिछले दो दिनों में जानलेवा गर्मी से करीब दो दरजल लोगों की मौत हो चुकी है मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर भारत को इस हफते गर्मी से राहत मिलने की कोई उमीद नहीं है राजस्तान के फलोधी में भी 12-51 डिगरी तक जा पहुँचा, वही देश की राज़धानी दिल्ली में हालात ऐसे ही बने हुए है अनुमान है कि 12-50 डिगरी तक जा सकता है, बीशन गर्मी से हालात इतने खराब हो चुके हैं कि प्रशासन की तरफ से देश के 6 राज्यों, राजस्तान, मध्यप्रदेश, गुजरात, 36 गर्ण, महराष्ट और तेलंगाना में रेड अलट जारी कर दिया गया है और लोगों कि प्रेस कॉन्फरेंस में एक नहीं बलकी दो बार अंधेरा चा गया, दरसल प्यूश कोईल अपने दो सालों के काम का ब्यौरा दे रहे थे तबी अचानक दो बार बिजली चली गई, बिजली जाने के दोरान सिती ये रही कि सभी पत्रकार और अन्य लोग अंधेरे में ब बिजली जाती है, अब देखना होगा कि ये वाकई में जाती है या फिर कोई कड़ बड़ी है और अब खबर कॉंग्रिस खे में से जहां चुनावी हार के बाद हरकंप मचा हुआ है खबर आ रही है कि पार्टी उपाध्यक्ष राहूल गांधी जल्द अध्यक्षपत की कमान संभाल सकते हैं पार्टी के एक वरिष्ट नेता ने बताया है कि विधान सभाचुनाव और पुनर गठन में परिवर्तन दोनों अलग-अलग प्रक्रियाएं हैं विधान सभाचुनाव में पार्टी के हार से राहूल गांधी के अध्यक्ष बनने पर कोई असर नहीं पड़ेगा उनके मताबिक राहूल गांधी बहुत जल्द कॉंग्रिस अध्यक्ष की कमान संभाल सकते हैं को बता दे कि कॉंग्रिस को मिली करारी हार के बाद पार्टी के दिगच नेता दिगविजय सिंग और शशी धरूर ने आत्म चंतन छोड़कर एक्षन लेने की मांग की थी और बढ़तें अगली खबर की तरफ देश में कॉमन मेडिकल टेस्ट पर बढ़ते विवात के बीच आज केंदर सरकार ने बड़ा फैसला किया है केंदर सरकार ने इसे अगले साल तक तालने के लिए अध्यादेश को मन्सूरी दे दी है आज कैबिनेट की बैठक हुई थी जिसमें राज्यों की बोर्ट को एक साल तक एन इईटी में छूट मिल गई है आपको बता दे कि एन इईटी पर सुप्रीम कोड के फैसले का कहीं राज्यों ने विरोध किया था जिसके बाद सरकार ने फैसला लिया है वही इन सब के बीच अर्विन के जिवान ने अध्यादेश के खिलाफ पीम नरेंदर मूदी को चिठी लिखी है उनका आरोप है कि कई नेता नीजी मेडिकल कॉलेजों में गोरग धंदा कर रहे हैं और ऐसे में निच पर अध्यादेश देश के खिलाफ होगा और अब खबर बिहार से मुख्यमंदरी नितीश कुमार के ग्रह जिला नालंदा में भी पत्रकार सुरक्षित नहीं है एक हिंदी दैनिक अकबार के समभादाता को पिछले कई दिनों से जेडियू, एमिलसी, हीराविंद और उनके गुर्गो द्वारा कथित तौर पर जान से मारने की धंकी दी जा रही है पत्रकार राजेश के मुदाबिक वो अकेले अपने बिहार शरीफ कारियाले में काम कर रहे थे तबी चार अक्यात वहाँ आधम के राजेश को अकेला पाकर बदमाशों ने उनसे पूझा कि पंचायत चुनाफ के दौरान वोटर को धंकाने वाली खबर किस ने लिखी है जब राजेश ने कहा कि वो खबर उन्हों ने लिखी थी तो बदमाशों ने उन्हें धमकाते हुए कहा कि अगर जिन्दा रहना है तो विधान पार्शद हीराविन से माफी मांग ले और उनके खिलाफ खबर लिखना बंद कर दे राजेश ने इस घटना की शिकायत लहेरी थाने में दे दी है वही फिलाल अब पुलिस जो है वो मामने की तफ्तीश में चुट गई है फिलाल इस पुलिटन में इतना ही देखते रहे ये टीबी लाइफ क्योंकि यहां है खबरे लगातार